हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Nirjala rasoi में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मेरे फेवरेट भाजी बड़े। तो भाजी बड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे मेथी की भाजी ली है, उसको मैंने कट कर लिया है, फिर पानी के साथ वॉश कर लिया है। भाजी को वॉश करने के बाद मैंने उसमें कुछ हरी मिर्च ऐड करे हैं कट करके। मैंने यहाँ पे जो है बेसन ऐड कर दिया है और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। फिर कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और एक चुटकी हम हींग ऐड कर देंगे। देखिए अब हम इसमें जो है अदरक को किस कर है ऐड कर देंगे। हम सारे इंग्रेडिएंट्स को पानी के साथ मिक्स करेंगे और इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी लेकर हम जो है इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे इस तरीके से। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा और बेसन ऐड कर लिया था। डो तैयार होने के बाद मैं इसमें दो चम्मच ऑयल मिक्स करूँगी और इसका डो बना लेंगे। यहाँ हम तेल गरम होने रख देते हैं, जब तक हमारे डो की जो है छोटी छोटी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे कुछ इस तरह से। हमें इस तरह से गोल गोल बॉल्स बनाकर तैयार कर लेनी है, जैसी आप चाहें, और बड़ी भी ले सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स, मुझे भाजी बड़े जो हैं बहुत पसंद हैं। आप लोग कमेंट में बताइए आपको कैसे लगते हैं। तो देखिए तेल गरम हो चुका है, तो हम इसमें हमारी जो बॉल्स हैं उनको डालेंगे और हाई फ्लेम पर इन्हें सेकेंगे। हमें इन्हें हाई फ्लेम पर सेकना है।
हमें इन्हें एक मिनट ही सेकना है। जब इनका कलर सुनहरा हो जाए तो हम इन्हें निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आपको इनको हाई फ्लेम पर एक मिनट तक सेकना है, फ्राई करना है। फिर आप निकाल लीजिए इन्हें। मैंने यहाँ इन्हें निकाल लिया है। देखिए अब जो हमारी गोल गोल बॉल्स हैं, हम इनको जो है, अब देखिए हम इन पे जो है हाथ की मदद से दाब कर इन्हें इस तरीके का शेप दे देंगे। जो बॉल्स हमने सेकी है इनको इस तरीके से।
एक महानायक भीमराव अंबेडकर आ रहा है।
देखिए मैंने इस तरीके से शेप दे दिया है। अब ये हमारे bhaji bade हैं तो अब जो हम बड़ों को जो है मीडियम फ्लेम पर फिर से फ्राई कर लेंगे और इस बार हमको अच्छे से फ्राई करना है इनको। और हमारे जो bhaji bade हैं बनकर तैयार हो जाएँगे। मैं यहाँ टमाटर की चटनी बना रही हूँ सर्व करने के लिए। टमाटर की चटनी और bhaji bade बहुत टेस्टी लगते हैं। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।